अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग समझ लेते हैं आप लोगों के टेंथ क्लास के उर्दू बुक का अगला चैप्टर, जिसका नाम है Fahmida aur Manjhli Beti Hamidah ki GuftaguNavilkyahaiinurdu। ये चैप्टर नंबर 12 है, 12 है, जो कि एक Navil है। अब Navil किसे कहते हैं मैं बताऊंगी। सबसे पहले इस चैप्टर के मुसन्निफ़ की तरफ चलते हैं, यानी कि लेखक की तरफ चलते हैं, फिर हम लोग इस चैप्टर को भी समझेंगे और Navil किसे कहते हैं इसको भी समझेंगे। ठीक है, इस चैप्टर के जो राइटर हैं, मुसन्निफ़ हैं, वो है Deputy Nazir Ahmad। ठीक है, चलिए इनके बारे में थोड़ा डिटेल्स जान लेते हैं। इनकी पैदाइश जो हुई थी 6 दिसंबर 1836 ईस्वी को हुई थी। जिला बिजनौर के अफजलगढ़ परगना के बस्ती को-, कोरेटर में हुई थी इनका। ठीक है, पैदाइश इनका याद रखिएगा, डेट और जगह का नाम, जिला बिजनौर के अफजलगढ़ में। ठीक है, कब? 6 दिसंबर 1836 को। इनके वालिद का नाम सादत अली, जिनसे अरबी व फ़ारसी की तालीम हासिल की। इनके वालिद ही यानी कि इनके पिताजी ही क्या किए थे, अरबी व फ़ारसी की तालीम, एजुकेशन इनको दिए थे Deputy Nazir Ahmad को। ठीक है, इब्तदाई तालीम जो इनकी प्रारंभिक शिक्षा थी वो गांव में ही हुई और मौलवी नसरुल्लाह से भी अरबी की मुयारी किताबों की तालीम हासिल की। यानी कि उनका प्रारंभिक शिक्षा घर गांव में हुआ और उसके साथ साथ मौलवी नसरुल्लाह से भी अरबी की मुयारी किताबों यानी कि स्टैंडर्ड किताबों का क्या किए उन्होंने तालीम हासिल की, एजुकेशन लिया। फिर आगे तालीम हासिल करने के लिए वो कहाँ चले गए, दिल्ली चले गए। ठीक है, मौलवी अब्दुल खालिक की पोती, देखिए याद रखिएगा, मौलवी अब्दुल खालिक की पोती से शादी हो गई Deputy Nazir Ahmad की। उनका नाम नहीं दिया है उनकी पोती का, लेकिन सिर्फ पोती ही है। 13 साल की उम्र में इनके Deputy Nazir Ahmad के जो वालिद है सआदत अली, उनका इंतकाल हो गया, वो इस दुनिया से चले गए। ठीक है, कानपुर उसके बाद जो है ना Najir Ahmad अलग अलग जगह पर जाकर नौकरी की, जॉब किया। फिर उन्होंने लास्ट में कौन सा जॉब चुना, कानपुर में मदारिस के डिप्टी इंस्पेक्टर हो गए वो। मतलब कानपुर में मदारिस का कोई जगह है, वहाँ पर क्या हो गए, डिप्टी इंस्पेक्टर बन गए। और इसीलिए इनके नाम में क्या लगता है, डिप्टी लगता है, Deputy Nazir Ahmad। ठीक है, फिर वहाँ से इस्तीफ़ा भी दे दी और फिर वो दिल्ली आ गए। ठीक है, अब वो जो थे Deputy Nazir Ahmad वो अव्वलीन Navil निगार थे, यानी कि सबसे पहले इन्होंने Navil लिखा था। ठीक है, Navil किसे कहते हैं हम लोग अभी समझेंगे, सबसे पहले इनके बारे में समझ लीजिए। ठीक है, तो Deputy Nazir Ahmad को क्या बोलते हैं, पहला Navil निगार। सबसे पहले Navil लिखने की उपाधि किसको दी गई, Deputy Nazir Ahmad को, इसलिए इनको अव्वलीन Navil निगार कहते हैं। Navil निगार का मतलब होता है Navil लिखने वाला। ठीक है, इनकी कुछ Navil भी है, देखिए मिरातुल उरूस जो कि 1869 ईस्वी में क्या हो गई, प्रकाशित हुई। नबातुन नवूश अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में, तौबतुल नसूह जो कि अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी में क्या हुआ, प्रकाशित हुआ। ये याद रखेंगे लोग, ये तीनों इम्पोर्टेंट हुए, ठीक है। Navil, इनका जो इंतकाल हुआ वो 28 दिसंबर 1910 ईस्वी को हुआ और किस कारण, उनको फालिज का असर, फालिज मार दिया, जिसके वजह से वो 28 दिसंबर 1910 को उनकी मृत्यु हो गई, वो इस दुनिया से रुखसत हो गए, ठीक है। तो यहाँ तक हो गई Deputy Nazir Ahmad के बारे में। अब चलिए हम लोग चलते हैं Fahmida aur Manjhli Beti Hamidah ki GuftaguChapter की तरफ। ये एक Navil है। अब हम बात करते हैं कि Navil किसे कहते हैं। देखिए, Navil को इंग्लिश में बोला जाता है नोवेल और हिंदी में बोला जाता है उपन्यास और उर्दू में बोलते हैं Navil, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब बात आती है Navil किसे कहते हैं। देखिए, किसी भी इंसान की ज़िंदगी में या फिर ज़िंदगी की किस्सों को या फिर उसके घटनाओं को नकल के ज़रिए, ठीक है, बिल्कुल हूबहू लिख देना क्या कहलाता है, Navil कहलाता है। मतलब ये जो Navil होता है वो रियल नहीं होता है, वास्तविक नहीं होता है, ये तो झूठा होता है। जो, जो वास्तविक होता है, रियल होता है, वो तो उस इंसान के साथ घटी होती है वो घटना, उस इंसान का कहानी होता है। लेकिन उसी इंसान की रियल का जो कहानी है, जो हकीकत में घटनाएं हुई है, उसको मतलब एक तरीके से हूबहू नकल कर कर, कल्पना कर कर लिख दिया जाता है, इसको बोला जाता है Navil, ठीक है। आप लोग ऐसे समझिए ना, मान लीजिए आप लोगों के मैट्रिक का मार्कशीट आ गया, उसको आप लोग देख लिए कि वाह मैं अपने बहुत अच्छे नंबर से पास कर गया हूँ। अब उस मार्कशीट को ले जाकर जिरॉक्स कीजिए, उस मार्कशीट का जो जिरॉक्स पेपर निकलेगा वो बिल्कुल हूबहू होगा आप लोगों के रियल वाले, वास्तव वाले मार्कशीट से। कोई भी आप लोगों का दोनों में डिफरेंस नहीं दिखेगा, ठीक है। जब आप ऐसा मशीन आ रहा है ना, अब बिल्कुल हूबहू कॉपी निकाल दे रहा है, ठीक है। तो आप लोगों का ये जो मार्कशीट का जिरॉक्स किए हैं वो बिल्कुल हूबहू दिखेगा, लेकिन क्या वो रियल कहलाएगा, वास्तविक कहलाएगा? नहीं। वास्तव तो आप लोगों का ये रियल में जो आप अपने वास्तव में हाथ में लिए हैं वो आप लोगों का मार्कशीट है, बस वो उसका कॉपी राइट कहलाएगा, उसका नकल कहलाएगा, ठीक है। बिल्कुल उसी तरह होता है हम लोग के Navil में। क्या होता है कि किसी इंसान की ज़िंदगी में वो घटना रियल में घटी रहती है, किसी इंसान की ज़िंदगी का वो रियल में कहानी होता है, किस्सा होता है, लेकिन उसी घटनाओं को, किस्सों को ए, ए, क-, कल्पना कर कर लिख दिया जाता है कि हाँ ऐसे ऐसे हुआ होगा, मतलब कल्पना कर कर लिख दिया जाता है, उसको बोला जाता है हम लोग Navil. तो ये Navil जो होता है वो सच्ची घटना नहीं होती है, मतलब ये Navil वास्तविक नहीं कहलाएगा। क्यों वास्तविक नहीं कहलाएगा? क्योंकि ये किसी और की ज़िंदगी में ये घटना घट चुकी है हकीकत में, रियल में। अब उसी को नकल किया गया है, कल्पना कर कर कि हाँ ऐसे ऐसे हुआ होगा और उसको लिख दिया गया है। तो ये रियल की घटना नहीं है, रियल की घटना तो उस इंसान के साथ हुई है, इसी को, उसी घटनाओं को लिख देना Navil कहलाता है। समझ में आ गया? एक और एग्जाम्पल देती हूँ मैं आप लोगों को। मान लीजिए हमारे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, अब उनकी आवाज़ की मिमिक्री की जाती है। कोई इंसान है जो उनकी आवाज़ की मिमिक्री कर रहा है, यानी कि नकल कर रहा है, बिल्कुल हूबहू हमारे नरेंद्र मोदी जी की तरह वो बोल ले रहा है, ठीक है। तो क्या उस इंसान को नरेंद्र मोदी बोल दिया जाएगा? नहीं, वो तो सिर्फ आवाज़ को कॉपी कर लिया है, नकल कर लिया है, बिल्कुल हूबहू बोल लिया रहा है, बोल ले रहा है, तो उसको वास्तविक नहीं बोला जाएगा, उसको झूठा बोला जाएगा, उसको नकलची बोला जाएगा, ठीक है। रियल में तो हमारे नरेंद्र मोदी जी की वो आवाज़ है और जो वास्तविक कहलाएगा वो हमारे नरेंद्र मोदी कहलाएंगे। बिल्कुल उसी तरह कहानी में होती है, सच्ची घटना किसी इंसान के साथ घटी होती है और उसी कहानी को, उसी घटना को लिख दिया जाता है, नॉवेल कहलाता है। कोई दिक्कत नहीं है। अब ये जो चैप्टर है Fahmida aur Manjhli Beti Hamidah, ये भी एक तरह का Navil है, मतलब ये भी किसी इंसान की ज़िंदगी में घट चुकी है और उसी घटना को कल्पना के तौर पर हमारे Deputy Nazir Ahmad जो है वो इस कहानी को लिख दिए हैं, उस घटना को लिख दिए हैं। अब इस चैप्टर की तरफ चलते हैं कि Fahmida aur Manjhli Beti Hamidah की गुफ्तगू किस तरह हो रही है। गुफ्तगू मतलब क्या होता है? कन्वर्सेशन हो रहा है, किसके किसके बीच? Fahmida aur Manjhli Beti Hamidah के बीच। इस Navil में ना Fahmida और उसकी Manjhli Beti Hamidah के अलावा कुछ और भी किरदार हैं जिसका मैं आप लोगों को नाम बता दे रही हूँ। सबसे पहले तो आप लोगों को Fahmida को नहीं भूलना है। Fahmida इसमें का मेन रोल प्ले कर रही हैं, जो मेन किरदार है ना वो Fahmida ही है, ठीक है, जो कि एक औरत है और इनके एक शौहर हैं नसू, नाम क्या है? नसू। तो Fahmida और नसू हस्बैंड वाइफ हैं और इनकी जो, इन दोनों की जो बड़ी बेटी है उनका नाम है आलिया, ठीक है, और Manjhli Beti Hamidah, ठीक है, जिससे गुफ्तगू हो रही है माँ और बेटी में इस Navil में, ठीक है। और इनका एक और क्या है, छोटी, सबसे छोटी बेटी है नन्ही बउआ, ठीक है, नन्ही बउआ। आलिया जो रहती है वो सबसे बड़ी रहती है और थोड़ा वो घमंडी टाइप की रहती है, वो ना समझ रहती है, उसके पास उतना अकल नहीं रहता है। Hamidah जो रहती है ना, ये साफ दिल की रहती है, बहुत ही मासूम और भोली रहती है, और नन्ही बउआ तो बहुत छोटी रहती है। इसके अलावा इन Fahmida और नसू की दो बेटे भी हैं, सलीम और कलीम, तो उनका ज़्यादा इस Navil में नहीं बात किया गया है। मेन जो करेक्टर है वो है फहमी, Fahmida और Hamidah. उसके अलावा एक नसू भी ले लीजिए। Fahmida, Hamidah और नसू ये तीनों एक जगह बैठे रहते हैं। अब यहाँ से आप लोगों का Navil स्टार्ट होता है। Fahmida अपने शौहर नसू से कहती है कि आप जो कुछ दिनों से नमाज़ पढ़ रहे हैं उसको देखकर हमारी जो बेटी Hamidah है वो मुझसे सवाल करती है कि ये अब्बा जान दिन में क्या करते हैं, मैं देखती हूँ कितना मर्तबा वो पैर हाथ और मुंह धोकर और बड़ी अदब के साथ क्या होते हैं, हाथ बांध कर खड़े होते हैं और उसके बाद कुछ चुपके चुपके पढ़ते हैं, फिर झुकते हैं और फिर मुंह के बल गिर पड़ते हैं। आखिर ये क्या करते हैं अब्बा जान?
मतलब कौन पूछता है? ये उनकी बेटी Hamidah पूछती है, मझली बेटी। तो Fahmida उसको जवाब देती है, उसकी माँ Hamidah को बोलती है कि बेटा वो तुम्हारे अब्बा जान नमाज़ पढ़ते हैं। तो फिर Hamidah यानी कि Fahmida की बेटी पूछती है कि अम्मी जान ये नमाज़ क्या होता है, नमाज़ क्या चीज़ है? देखिए कितनी मासूम है ये Hamidah. फिर Fahmida बोलती है उसकी माँ कि बेटा खुदा की इबादत करने को नमाज़ कहते हैं, अल्लाह ताला की इबादत करना क्या कहलाता है? नमाज़ कहलाता है। तो फिर Hamidah पूछती है यानी कि उनकी बेटी पूछती है कि अम्मी ये खुदा क्या चीज़ है? देखिए कितना मासूम है, ये इतना भी नहीं जानती खुदा कौन है, ठीक है। तो Hamidah पूछती है कि अम्मी जान ये खुदा क्या चीज़ है? तो Fahmida का रोंगटे खड़े हो जाते हैं। वो पूछती है अपनी बेटी Hamidah से, क्या तुम खुदा को नहीं जानती? तो Hamidah बोलती है नहीं नहीं, मैं सच में नहीं जानती, मैं सिर्फ खुदा का कसम खाते हुए सुनी हूँ। कुछ लोग कसम खाते हैं कि ए, मैं कसम खाता हूँ कि कुछ आज से गलत काम नहीं करूँगा या फिर आज से झूठ नहीं बोलूँगा। मतलब Hamidah बोलती है कि मैं कसम खाते हुए सुनी हूँ, क्या खुदा बेजा है, क्या उसमें जान नहीं है? तो Fahmida बोलती है ऐसा मत कहो, जल्दी से तौबा करो, ठीक है। Hamidah से बोलती है खुदा बेजा नहीं है, वो हम सभी को पैदा किया है, वो हम सभी को पालता है, वो, वो हम सभी को जिलाता है और फिर मारता भी है, वो हम सभी को रोजी रोटी देता है, खाने पीने को देता है। तो Hamidah बोलती है ऐसा क्या? यानी कि अब Hamidah अपने अब्बा जान नसू से पूछती है, अब्बा जान क्या आपको भी खुदा ने ही पैदा किया है? तो नसू बोलते हैं अपनी बेटी से कि हाँ बिल्कुल, मुझको भी खुदा ने पैदा किया है। फिर Hamidah पूछती है क्या मुझको भी खुदा ने ही पैदा किया है? तो नसूह बोलते हैं बिल्कुल, तुमको भी खुदा ने ही पैदा किया है। फिर Hamidah पूछती है क्या नन्ही बउआ को यानी कि उसकी छोटी बहन को खुदा ने ही पैदा किया है? तो नसूह बोलते हैं बिल्कुल खुदा ने ही पैदा किया है। फिर Hamidah पूछती है कि अच्छा अम्मी जान, अब Fahmida से पूछती है, हम लोगों के घर में क्या हर रोज़ खाना नहीं बनता है, खाना नहीं पकता है? तो बोलती है Fahmida बिल्कुल पकता है। उसकी माँ बोलती है हाँ बिल्कुल पकता है, हर रोज़ बनता है। तो फिर Hamidah पूछती है तो फिर आप क्यों बोल रही हैं कि खुदा हम लोगों को खाने के लिए देता है? तो Fahmida बोलती है बिल्कुल देता है, वो बारिश करवाता है और उसके वजह से गुल्ले मेवे सब्जी फल क्या होता है उगते हैं और जिसको हम खाते हैं। तो Hamidah बोलती है ऐसा बात है क्या? तो फिर नन्ही बउआ को, नन्ही बउआ तो दूध पीती है, दूध कहाँ से आता है? तो फिर Fahmida यानी कि उसकी माँ बोलती है कि बेटा खुदा ही हम उसको दूध उतारता है, उसके लिए दूध देता है, ठीक है। तो Hamidah बोलती है अच्छा ऐसा बात है, तब तो ये अल्लाह मियाँ बहुत ही अच्छे हैं, हम सभी को खाने को देते हैं, यहाँ तक कि नन्ही बउआ को दूध पीने के लिए दूध भी उतारते हैं। फिर Hamidah का अगला सवाल रहता है अपनी माँ से कि अम्मी जान क्या अल्लाह ताला यानी कि खुदा से हम लोगों का कोई रिश्ता है जिसके वजह से खुदा इतना अच्छा सुलूक हम लोगों के साथ करता है?
तो फिर Hamidah बोलती है कि हाँ बिल्कुल रिश्ता है, वो हमारे मालिक हैं, हम उनके बंदे हैं, ग़ुलाम हैं और औरतें उनकी लौंडियाँ हैं। तो फिर Hamidah बोलती है अच्छा हमको ये बताओ, मालिक जो होता है वो अपने ग़ुलाम से काम करवाता है, तो ये खुदा जो है वो हम लोगों से कोई काम करवाते हैं क्या? तो फिर Fahmida बोलती है हाँ बिल्कुल करवाते हैं, अभी तुम देखती हो ना अपने अब्बा जान को नमाज़ पढ़ते हुए, वही काम है, उसी को तो बोलते हैं इबादत। ठीक है, तो इसको बात समझ में आ जाती है। फिर Hamidah कहती है कि ठीक है, नमाज या फिर इबादत ये अल्लाह ताला का काम है, तो सभी लोगों को तो काम करनी चाहिए ना, ये सभी लोगों को इबादत करनी चाहिए क्योंकि सभी लोग अल्लाह की दी हुई रोटी खाते हैं। तो फिर इस बात को सुनकर Fahmida बोलती है, यानी कि उसकी माँ बोलती है बेशक हम सभी को इबादत करनी चाहिए। तो फिर Hamidah कहती है अच्छा अम्मी जान, तो तुम क्यों नहीं नमाज़ पढ़ती हो, तुम क्यों नहीं अल्लाह ताला की इबादत करती हो, क्या तुम खुदा की लौंडी नहीं हो, क्या तुम खुदा की दी हुई रोटी नहीं खाती हो? इस Hamidah की बात सुनकर Fahmida को अपने आप पर बहुत ही ज़्यादा शर्म आती है। वो मतलब Hamidah के भोलेपन की वजह से उसकी माँ यानी कि Fahmida को बहुत अपने आप पर शर्म आता है। तो फिर Fahmida क्या बोलती है शर्म की वजह से कि बेशक मैं भी खुदा की लौंडी हूँ, मैं भी उनकी दी हुई रोटी खाती हूँ, लेकिन तुम देखती नहीं हो कुछ लौंडियाँ निकम्मी होती हैं, नमक हराम होती है, कामचोर होती है, देहचोर होती है, बिल्कुल उसी तरह की मैं लौंडी हूँ। कौन बोलती है? Fahmida बोलती है, उसकी माँ। तो फिर Hamidah कहती है कि अच्छा अम्मी जान, अब्बू जान भी तो कुछ दिनों से ही नमाज़ पढ़ रहे हैं, तबीयत उनका ठीक हुआ उसके बाद से वो नमाज़ पढ़ रहे हैं, क्या उसके पहले हमारे अब्बा जान खुदा की दी हुई रोटी नहीं खाते थे? तो Fahmida बोलती है बिल्कुल खाते थे। तो फिर Hamidah कहती है तो वो फिर पहले क्यों नहीं खुदा की इबादत करते थे? तो फिर Hamidah यानी कि उसकी माँ बोलती है तुम्हारे अबू जान पहले बहुत गलत किए हैं, उनको करना चाहिए, खुदा की इबादत करनी चाहिए क्योंकि वो रोटी खाते थे। तो फिर Hamidah कहती है तो फिर हम हमसे खुदा तो बहुत नाराज़ हुए होंगे। तो Fahmida बोलती है बिल्कुल नाराज़ होने वाली बात है ही। ये बात सुनकर Hamidah बहुत ही ज़्यादा डर गई। उसे लगने लगा कि शायद खुदा नाराज़ हो गए, खफा हो गए, तो हमसे रोजी रोटी ना छीन ले, हमको रोटी नहीं देंगे खाने के लिए, नन्ही बउआ को दूध नहीं उतारेंगे पीने के लिए, तो फिर नन्ही बउआ रोने लगेगी। Hamidah अब क्या हो गई, पूरा डर गई। तो फिर Fahmida उसको गले लगा ली और बोली कि ऐसे मत घबराओ बेटी, खुदा ऐसा खुदा का ऐसा दस्तूर नहीं है, खुदा ऐसा कभी नहीं करेगा। जो नमाज़ नहीं पढ़ता, खुदा की इबादत नहीं करता, तो भी उसको खुदा क्या करते हैं, खाना उसका बंद नहीं करते रहते हैं, उसको रोटी खाने के लिए देते हैं। Hamidah कहती है क्या सच में ऐसा होता है? तो Fahmida बोलती है हाँ बिल्कुल, अल्लाह ताला किसी की भी रोटी नहीं बंद करता, चाहे वो उसकी इबादत करे या फिर ना करे। तो फिर Hamidah कहती है अच्छा ज़रा नन्ही बउआ को दूध पिला कर देखो तो कहीं खुदा ने दूध सुखा तो नहीं दी। तो Fahmida बोलती है अरे ऐसा नहीं बात है, अभी नन्ही बउआ सोई हुई है, जब वो उठेगी तो मैं पिला दूँ। तो फिर आगे Hamidah फिर Fahmida से सवाल करती है कि अच्छा अम्मी जान, आप हमें ये बताओ कि हम लोगों के घर में भी तो नौकर है, तो अगर वो नौकर काम नहीं करते हैं या फिर लेट कर देते हैं तो हमारे अब्बा जान तो तनख्वाह काट लेते हैं, उन पर जुर्माना लगा देते हैं। और खुदा तो उनका ना काम ना करने पर भी हम लोगों से खफा नहीं होता है, हम लोगों को रोटी देता है। तो फिर हमें उनका काम और दिल से और शिद्दत के साथ करनी चाहिए। तो Fahmida बोलती है हाँ बिल्कुल करनी चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है। फिर आगे सुनिए Hamidah क्या कहती है। Hamidah कहती है अच्छा अम्मी जान, मैं तो कभी नमाज़ नहीं पढ़ी हूँ, खुदा की इबादत नहीं की हूँ, तो क्या अल्लाह ताला मुझसे ख़फ़ा तो ज़रूर होंगे? मैं तो दिन में कितना बार खाना खाती हूँ, फिर भी हम मैं अल्लाह ताला की क्या करती हूँ, नमाज़ और उनकी इबादत नहीं करती हूँ, तो फिर हमसे अल्लाह ताला तो बहुत खफ़ा होंगे। और पूरा Hamidah डर जाती है और जाके अपने Fahmida के ए, मतलब अपनी माँ के गोद में बैठ जाती है और पूरा डर जाती है। मतलब उसको लगता है कि खुदा उससे नाराज़ हो जाएंगे, वो नमाज़ नहीं पढ़ती है तो। तो Fahmida बोलती है कि डरो मत, तुमसे खुदा खफ़ा नहीं है, नाराज़ नहीं है, क्योंकि बच्चों का जो होता है ना नमाज़ मुआफ़ होता है। तो फिर Hamidah कहती है क्यों माँ, मुझे तो बराबर का हिस्सा खाने के लिए मिलता है, बराबर से कई ज़्यादा और बहुत अच्छे अच्छे लाजवाब खाने मिलते हैं हमको। हाँ बेशक तुमको खाना मिलता है क्योंकि खुदा की मेहरबानी है, वो तुम्हें काम करने के लिए माफ़ कर दिए हैं। तो फिर Hamidah कहती है अच्छा ऐसा बात है, तो फिर वो हमको खाना क्यों देते हैं? तो फिर Fahmida बोलती है वो खाना तुमको इसलिए देते हैं, रोटी इसलिए देते हैं ताकि तुम जब बड़ी हो तो और अच्छे से खुदा की इबादत करो। तो फिर आगे Hamidah कहती है तो क्या अम्मी जान मैं अब काम नहीं कर सकती? मैं तो कर ही लेती हूँ, आपके लिए पान बना लेती हूँ, अब्बू जान के को पानी ले जाकर पिला देती हूँ, घर के काम भी कर लेती हूँ, तो क्या मैं खुदा की काम नहीं कर सकती हूँ? मैं तो देखती हूँ अब्बू जान सिर्फ खड़े रहते हैं, तो मैं खड़ा होकर फिर वो बैठते हैं तो मैं भी तो खड़ा होकर बैठ सकती हूँ। तो फिर उसकी अम्मी Fahmida बोलती है नहीं बेटी, उसके अलावा कुछ पढ़ना भी पड़ता है। तो फिर Hamidah कहती है अच्छा तो फिर अब्बू जान वो क्या पढ़ते हैं? तो उसकी माँ Fahmida आगे बताती है कि उसमें खुदा की तारीफ़ की जाती है, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगी जाती है, अपने गुनाहों की माफ़ी का दरख्वास्त किया जाता है, यहाँ तक कि खुदा के एहसानों का शुक्रिया किया जाता है, यही तो किया जाता है। तो फिर Hamidah पूछती है तो क्या जिस तरह हम लोग अभी अपने भाषा में बात कर रहे हैं, अपने भाषा में जो बोल रहे हैं, इसी तरह उसमें भी नमाज में भी बोला जाता है, इसी तरह बातें की जाती है खुदा से? तो बोलती है कि नहीं बेटी, कौन बोलती है? Fahmida बोलती है कि नहीं बेटी, उस तरह की बातें नहीं की जाती, वो अरबी भाषा में बातें की जाती है। तो फिर Hamidah कहती है मुझको तो अरबी ज़ुबान आती नहीं है, अम्मी जान आपको क्या अरबी ज़ुबान आती है? तो अम्मी जान यानी कि Fahmida कहती है नहीं, मुझको तो अरबी ज़ुबान नहीं आती। तो फिर Hamidah कहती है तो फिर हम खुदा से कैसे बातें करेंगे अरबी ज़ुबान में, क्या वो अरबी ज़ुबान को ही समझता है? तो फिर आगे Fahmida बताती है कि नहीं ऐसा बात नहीं है, खुदा सभी ज़ुबानों को समझता है, वो हर एक एक भाषा को समझता है, यहाँ तक कि इंसान के इरादों को भी वो जानता है, हर जगह खुदा मौजूद होता है। अब ये बात सुनकर Hamidah बहुत ज़्यादा डर जाती है। वो पूछती है क्या यहाँ पर भी खुदा मौजूद है, यहाँ पर भी हमारी बातों को सुन रहा है? तो Fahmida बोलती है बिल्कुल बेशक वो यहाँ पर भी मौजूद है।
यहाँ तक कि वो हमारे पास बैठे भी हैं। तो Hamidah बोलती है ऐसा क्या, तो पूरा डर जाती है और सर पर दुपट्टा ओढ़ लेती है। और फिर अपनी मम्मी से भी यानी अपनी अम्मा जान से भी बोलती है कि माँ आप भी सर पर दुपट्टा रख लो। और उस वक्त बहुत ज़्यादा डरी चुप हो जाती है। अब उसको लगता है कि खुदा पास में होंगे, सुन रहे होंगे बात को। अब एकदम चुपचाप होकर अपनी Fahmida यानी कि अपनी मम्मी की गोद में क्या हो जाती है, सो जाती है चुपचाप। आगे Fahmida Hamidah को अपने गोद में सुलाए सुलाए, Fahmida का क्या होता है, उसका पैर दुख जाता है, तो वो पहले के ज़माने में होता था ना चारपाई खटिया, तो उस पर ले जाकर Hamidah को क्या कर देती है, Fahmida सुला देती है। और फिर वो अब अपना शौहर नसूह के पास आती है और कहती है कि बताइए इतनी छोटी उम्र में इतना बड़ा बड़ा सवाल कह रही है, लगता है मेरी बेटी को कुछ हो गया है। Fahmida नसूह अपने शौहर से बोलती है। तो नसूह बोलता है ऐसा कुछ भी नहीं है, ये तो मज़हब की खूबी और उम्दगी है। और फिर नसूह Fahmida से कहता है कि एक काम करो Fahmida, तुम हमारी तीनों लड़कियों का तुम तालीम और तरबियत दो और मैं जो दोनों लड़के हैं सलीम और कलीम उनको तालीम और तरबियत दूंगा। तो Fahmida बोलती है हाँ ठीक है, आप जिस तरह करें करेंगे उसी तरह मैं भी करूँगी। तो Fahmida लड़कियों को तालीम तरबियत देने के लिए राज़ी हो जाता है और नसूह लड़कों को अपने बच्चों को तालीम तरबियत देने के लिए तैयार हो जाता है। और यहीं पर आप लोगों का ये क्या होता है, Navil कंप्लीट होता है। अब चलिए इसके क्वेश्चन आंसर की तरफ बढ़ते हैं और उसको भी बहुत अच्छे तरीके से समझ लेते हैं। ये दरख्शा का बुक है और मैं चैप्टर निकालती हूँ, चैप्टर नंबर 12। हाँ, तो यहाँ पर मुख्तसर तरीन सवालात से यानी कि हमेशा की तरह लघु अति लघु उत्तरीय से स्टार्ट हो रहा है सवाल। सबसे पहला सवाल है Najir Ahmad कब और कहाँ पैदा हुए। लीजिए सबसे पहला सवाल यही आता है, Deputy Nazir Ahmad 6 दिसंबर 1836 ईस्वी को जिला बिजनौर के अफजलगढ़ में पैदा हुए थे। ये हो गया आप लोगों का आंसर। दूसरा सवाल है Najir Ahmad के किसी दो Navil का नाम लिखना है। दो Navil, नॉवेल का दो ठो कोई भी लिख दीजिएगा, एक ये है मिरातुल उरूस और ये है दूसरा नबातुन नऊस, कोई भी दो ठो लिख देना है, ठीक है। तीसरा सवाल है Fahmida aur Hamidah नसूह की कौन थी। Fahmida aur Hamidah नसूह की कौन थी, तो आप लोग कैसे लिखेंगे, Fahmida नसूह की बीवी थी और Hamidah नसूह की बेटी थी, ठीक है। चौथा सवाल है Najir Ahmad ने किसकी तालीम और तरबियत के लिए Navil लिखा है। तो देखिए Najir Ahmad ने ये जो Navil लिखा है वो बेटियों के तालीम तरबियत के लिए लिखा है। इससे हमें ये सीख मिलता है कि हमें नमाज़ खुदा की इबादत करनी चाहिए, नमाज़ पढ़नी चाहिए, क्योंकि हम खुदा की रोटी को खाते हैं, उन्हीं की वजह से रोज़ी रोटी चलती है हम सभी को, ठीक है। 5 नंबर सवाल है ज़ेर निसाब Navil के इक़्तिबास से दो किरदारों के नाम लिखना है। इसमें इस आप लोगों के बुक में जो Navil है इसमें से कोई भी दो किरदार का नाम लिख देना है। Fahmida Hamidah लिख दीजिए या फिर नसूह आलिया, कोई भी लिख सकते हैं, ठीक है, दो किरदार का नाम।
अब आता है मुख्तसर सवालात, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न। ठीक है, पहला सवाल है Najir Ahmad के बारे में पाँच जुमले लिखना है। Najir Ahmad के बारे में पांच जुमले आप खुद से भी लिख सकते हैं, ऑलरेडी मैं सब कुछ बता चुकी हूँ। दूसरा सवाल है Fahmida के किरदार पर मुख्तसर रोशनी डालिए। Fahmida जो है इनके किरदार पर, यानी कि ये Hamidah की कौन रहती है, माँ रहती है, तो इनके किरदार पर पाँच दस जुमले लिख देना है आप लोगों को, हो जाएगा। तीसरा सवाल है उर्दू के किसी पांच Navil का नाम लिखना है, पांच ठो Navil का नाम बता देना है। तो ये तीन ठो हो गया है, एक दो तीन, ये तीन बता दीजिएगा। और एक और मैं बता दे रही हूँ आप लोगों को, खुदा की बस्ती और दो गज़ ज़मीन। एक हो गया खुदा की बस्ती, दूसरा हो गया दो गज़ ज़मीन, तीसरा हो गया ये, चौथा हो गया ये, पांचवा हो गया ये, ये पाँच ठो Navil का नाम हो गया, हो गया क्लियर बात। चार नंबर देखिए, सर सैयद के अनासर खमसा की हैसियत से Najir Ahmad की खिदमात पर रोशनी डालना है। मतलब जो सर सैयद अहमद ख़ां तहरीक चलाए थे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी वाला, और उन सभी सर सैयद अहमद ख़ां ने तालीम तरबियत दी थी, तालीम तरबियत के लिए सभी लोगों को मोटिवेट किए थे, उसमें हमारे जो Najir Ahmad है ना, उन्होंने भी हेल्प की थी, Deputy Nazir Ahmad सर सैयद ख़ां की मदद की थी। तो उसमें Deputy Nazir Ahmad के बारे में आप लोगों को मुख्तसर तारीफ़ डालना है, मतलब वो कैसे खिदमत किए ये बताना है, उस पर रोशनी डालना है। तो ये आप लोग खुद से लिखेंगे। पाँच नंबर सवाल है इस्लाही जज्बे पर पांच जुमले लिखिए। ज़रा इसको समझिए, इस्लाही जज्बा मतलब होता है, इस्लाही जज्बे मतलब सुधारना। अब किसी इंसान के अंदर बुराई है उसको सुधारने का जज्बा होना चाहिए, उसके अंदर भावना होनी चाहिए ताकि वो अपने बुराई को क्या कर सके, सुधार सके। वही बताना है कि इस्लाही जज्बा क्या है, उस पर पांच सेंटेंस में आप लोगों को लिख देना है। हो गया क्लियर बात। अब आती है तवील सवालात की, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। Najir Ahmad के Navil निगारी का जायजा लीजिए। Najir Ahmad कैसे Navil लिखा करते थे, ये आप लोगों को लंबा चौड़ा कर कर अपने से लिख देना है। ठीक है। दूसरा सवाल है उर्दू में Navil निगारी पर एक मजमून लिखिए। Navil निगारी यानी कि नोवेल राइटिंग किसे कहते हैं, इस पर आप लोगों को एक ऐसे लिखना है, मजमून लिखना है। ठीक है, तो वो आप लोग खुद से लिखेंगे। तीसरा सवाल है ज़ेर निसाब इक़्तिबास का मरकज़ी ख़याल पेश कीजिए। यानी कि आप लोगों की ये जो बुक में Navil दिया गया है Fahmida aur Manjhli Beti Hamidah ki GuftaguNavilkyahaiinurdu, इससे आप लोगों को क्या ख्याल आता है इसके बारे में आप लोगों को लिखना है। लंबा चौड़ा आप लोग खुद से लिखिएगा। ठीक है। चार नंबर और लास्ट सवाल, दर्ज ज़ैल अल्फाजों से जुमला बनाइए। यहाँ पर कुछ लफ्ज़ों को दिया है जिसको आप लोगों को सेंटेंस में चेंज करना है, तो ये सारी चीज़ें आप लोग खुद से करेंगे, बहुत आसान है, सेंटेंस में बदल देना है। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का चैप्टर नंबर 12 कंप्लीट। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 13 यानी कि 13 को स्टार्ट करेंगे और उसको बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट करेंगे। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।